हेलो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं लौकी के कोफ्ते और ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। जो आपका चिकन मटन होता है ये उसे भी फेल करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को बिना स्किप किए पूरा लास्ट तक देखें, जिससे कि आपको अच्छे से समझ में आए और आप इस तरीके से लौकी के कोफ्ते बना सकें। तो फिर चलो चलते हैं लौकी के कोफ्ते बनाने की तरफ। ये मैंने एक लौकी ली है और ये वन के जी के आसपास की लौकी है। मैं इसे छील लेती हूँ। आप छीले से या फिर एक गिलास से इसको छील सकते हैं। मैं आपको गिलास दिखाती हूँ, ये बिल्कुल किनारे वाला गिलास लेना है और आप इस तरीके से गिलास से छील सकते हैं। गिलास से बहुत इजीली लौकी छील कर छिलकर तैयार हो जाती है। ये देखो, मैंने लौकी को छील लिया है और अच्छे से धुल लिया है। अब मैं इसे कद्दूकस कर लेती हूँ। आप चाहें तो इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में भी काट सकते हैं। इसी तरीके से मैं सारी लौकी को कद्दूकस कर लूँगी। ये देखो, मैंने सभी लौकी को कद्दूकस कर लिया है। अब मैं इसे हल्का सा निचोड़ लेती हूँ, इसमें जो एक्स्ट्रा पानी है उसको निकाल लेती हूँ। आप चाहें तो किसी कपड़े में बांध कर इसे थोड़ी देर के लिए रख दें, जिससे कि इसका सारा पानी निकल जाए। मैंने सभी लौकी को निचोड़ लिया है और ये जो पानी है मैं इसे एक गिलास में करके रख देती हूँ। इससे आप या तो आटा गूँथ सकते हैं या जो इसमें हम पानी डालेंगे उससे इसका ही भी यूज कर सकते हैं। मैं इसमें besan डाल रही हूँ, लगभग चार बड़े चम्मच, थोड़ा लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा नमक और थोड़ा हरा धनिया पत्ता। जब तक हम इसे मिक्स करेंगे तब तक तेल गर्म होने के लिए रख देते हैं, जिससे कि हमारा तेल अच्छे से गर्म हो जाए। अब मैं besan को अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ लौकी में। मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है besan को। अब इधर हमारा तेल भी गर्म हो गया है। अब मैं इसमें एक एक करके छोड़ लूँगी और इसे अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। आप चाहें तो इसे गोल शेप भी दे सकते हैं, आप अपनी चॉइस की शेप दे सकते हैं इसे। इसे चार से पाँच मिनट एक साइड से कुक कर लेंगे मीडियम फ्लेम पर, और हमें इसे लो फ्लेम पर ही कुक करना है। अगर हम हाई फ्लेम पर कुक करेंगे तो ये जल जाएंगे और खाने में बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगेंगे। इसी तरीके से हम उलटते पुलटते इनको सेक लेंगे।
हमारे लोकी के कोफ्ते सिक करके तैयार हैं। अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेते हैं और इसी तरीके से अपने सभी कोफ्ते बना करके तैयार कर लेंगे। सभी कोफ्ते बना करके मैंने तैयार कर लिए हैं। ये मैंने थोड़ा oil लिया है, जो उसी का बचा हुआ oil है। इसमें मैं जीरा, थोड़ा kadi patta डाल लेती हूँ और दो हरी मिर्च, प्याज और इन्हें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। ये मैं एक टमाटर डाल रही हूँ। टमाटर से क्या होता है, इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाता है। अगर आप टमाटर पसंद नहीं करते हैं तो इसमें आप दही भी डाल सकते हैं। दही से भी ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। हमारे टमाटर अच्छे से पक चुके हैं। अब मैं इसमें थोड़ा पानी डाल लेती हूँ और ये धनिया का पानी है। मैंने इसमें थोड़ा dhaniya powder मिक्स कर लिया था। मसालों को अच्छे से भूनने के बाद जो हमने कोफ्ते बना करके तैयार किए थे उन्हें डालकर अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मैं इसमें पानी डाल रही हूँ। पानी आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको ग्रेवी पसंद है तो इसमें थोड़ा पानी ज़्यादा रखें, क्योंकि क्या होता है besan पानी सोखता है, इसलिए आप थोड़ा पानी ज़्यादा ही रखें। मैं इसमें नमक डाल रही हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग। नमक ध्यान रहे हमने कोफ्तों में भी डाला था। और थोड़ा हरा धनिया डालते हुए इसे बंद करके रख दें और इसे पाँच से सात मिनट तक कुक करना है मीडियम फ्लेम पर ही। हमारे कोफ्ते बन करके तैयार हैं। अब मैं इन्हें सर्विंग प्लेट में निकाल लेती हूँ। ये मैंने चावल के साथ में खा रही हूँ, आप रोटी के साथ में भी इंजॉय कर सकते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को भी लाइक करें, बेल आइकन की घंटी प्रेस कर लें, जिससे कि आपको ऐसी वीडियो देखने को मिलती रहे। Thank you.